Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहाँ पर अपलोड करता हूँ Bsc mathematics and physics से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bsc फिजिक्स के टॉपिक analogelectronics के बारे में, और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में मल्टी Vibrator के बारे में। Basically this is a type of oscillator and, uh, oscillators जो होते हैं उसमें दो टाइप के होते हैं। एक होता है साइनोसॉइडल, जिसमें वेव्स आपको साइनो आउटपुट जो होता है साइनोसॉइडल मिलता है, और एक होता है यहाँ पे नॉन साइनोसॉइडल, जिसमें square waves, square waves, triangular wave, non triangular wave या डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की रेक्टेंगुलर वेव्स, इस टाइप के वैल्यूज आपको, इस टाइप के आउटपुट वेव्स आपको मिलते हैं, उसको हम मल्टी Vibrator कहते हैं। मल्टी Vibrator जो होते हैं वो यहाँ पे हम, अ, जो है बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, astable multi vibrator, mono stable and bistable multi vibrator. अब इन सब के बारे में यहाँ पे वन बाई वन डिस्कस करेंगे। अस्टेबल जो मल्टी वेरिएबल होता है उसके बारे में पूरा डीपली हम यहाँ पे डिस्कस और उसकी वर्किंग प्रोसेस को समझने की कोशिश करेंगे। तो basically multi vibrator is relax, is a relaxation oscillator consisting two RC coupled amplifier. इसके अंदर आरसी कपल्ड एम्पलीफायर लगे होते हैं, दो, दो सर्किट्स होते हैं, और ये एक रिलैक्शन ऑस्किलेटर यानी कि रुक रुक के काम करने वाला होता है। बेसिकली इसका क्या मीनिंग होता है देखो, with the output of each stage being coupled, uh, regeneratively, यानी कि उसके अंदर जो आरसी एम्पलीफायर्स लगे होते हैं to each other and, uh, the relative, the relative of each of the stage. It means क्या होता है कि यहाँ पे दो आरसी, uh, एम्पलीफायर का जो होता है आरसी कपल्ड एम्पलीफायर लगे होते हैं, और output of each stage being coupled, उसमें आउटपुट जो होता है वो एक दूसरे से कपल्ड होता है रीजनरेटिवली टू ईच अदर to and the relative, uh, and the relative of each of the stage, यानी हर एक स्टेज में रिलेटिव होता है। It means condition in the first stage cut off, in the second stage, uh, like vice versa, यानी कि पहले कट ऑफ होता है फिर उसके अंदर क्या होता है, ये बेसिकली ट्रांजिस्टर पे डिपेंड करता है, ट्रांजिस्टर की जो स्विचिंग, uh, जो प्रॉपर्टी होती है उस पर डिपेंड करता है। एक बार कट ऑफ होता है, एक बार वो सैचुरेशन रीजन में जाता है। ये सब हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखा है सैचुरेशन स्विचिंग के बारे में, ठीक है। It is, uh, it is termed as multi vibrator, इसको हम मल्टी Vibrator कहते हैं। और जो मल्टी Vibrator होता है उसके अंदर जो होता है दो आरसी कपल्ड एम्पलीफायर लगे होते हैं, and, uh, it can, uh, it can perform, uh, uh, like, uh, very it can it, it can perform the variety of useful functions like, uh, generating square waves, frequency division, है ना, यहाँ पे हो जाता है जनरेशन ऑफ टाइम डिले। तो डिफरेंट डिफरेंट जो आपके पास में फंक्शंस होते हैं स्क्वायर वेव को फ-, इसमें जनरेट करना, लाइक जो टाइम डिले होता है सैचुरेशन के अंदर, ठीक है, स्विचिंग के अंदर, उसको ये, लाइक उस टाइप उस, उसको कैलकुलेट करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। फ्रीक्वेंसी जो डिवीजन होता है उसको, उसको कैलकुलेट करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। तो this is all about the multi vibrator, ये मल्टी Vibrator के यूज़ होता है। और हमें यहाँ पे बात करना है इसके टाइप्स के बारे में। तीन कैटेगरी में इसको जनरली यहाँ पे, आ, जो है डिफरेंशिएट किया जाता है। और हम बात कर रहे हैं फर्स्ट यहाँ पे astable multi vibrator, free running multi vibrator भी इसको कहा जाता है। फ्री रनिंग क्यों कहते हैं इसके बारे में भी हम यहाँ पे पूरा वन बाई वन डिस्कस करेंगे। ये इसका डायग्राम है, आप देख सकते हैं दो आरसी कपल्ड, एक इस तरफ लगा एक इस तरफ लगा है, दो आरसी कपल्ड Vibrator यहाँ पे लगे होते हैं। और आरसी कपल्ड है, आरसी कपल्ड का मतलब जिसके अंदर कैपेसिटर और रेजिस्टेंस लगे होते हैं, ठीक है। कैपेसिटर जो होता है वो ट्रांजिस्टर के साथ में Series में लगे होते हैं, इसके दो पैरेलल में यहाँ पे जो होता है रजिस्टर्स लगे होते हैं। ये, ये, ये सर्किट हमने आरसी कपल्ड जो है उसको अलग से डिस्कस किया है, उसमें हमने डिस्कस कर रखा है, ठीक है। अब वहाँ पे एक डिस्कस किया था, अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, दोनों को साथ में डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, दो हम एनपीएन ट्रांजिस्टर ले रहे हैं जिसका कॉमन इमीटर का पोर्शन हम यहाँ पे ले रहे हैं। एक बार थोड़ा सर्किट डायग्राम देख लेते हैं अच्छे से। तो ये आपका सर्किट डायग्राम है, हम्म, ये सर्किट डायग्राम है। इसमें क्या हो रहा है, like R one and R two आपके पास में दो है, R one R two R three R four आपके पास में चार रजिस्टर्स हैं, दो कैपेसिटर इसके अंदर लगे होते हैं। बेसिकली एक आरसी सर्किट के अंदर दो रेजिस्टेंस और एक कैपेसिटर लगा होता है, तो हमने यहाँ पे दो आरसी एम्पली आरसी जो है वो यहाँ पे सर्किट ले रखे हैं। अब ट्रांजिस्टर के साथ में क्या हो रहा है, ये कलेक्टर है, ये बेस है और ये इमीटर है। सिमिलरली वापस कलेक्टर है, ये बेस है और ये इमीटर है। इमीटर वाला जो पोर्शन है ये सीई है, तो इमीटर वाला पोर्शन जो है वो क्या हो रहा है, यहाँ पे ग्राउंड हो रहा है। और यहाँ पे इसका क्यू पॉइंट जो है वो क्यू वन कह देंगे, इसके क्यू पॉइंट को क्यू टू कह देंगे। दोनों जो है वो इस वीसीसी से फाइंड किए जा सकते हैं। और आउटपुट वन आउटपुट टू दो यहाँ से इसके अक्रॉस यहाँ पे दो आउटपुट आपको मिलते हैं। अब बेसिकली होता क्या है, यहाँ से जो इनके जो लाइक यहाँ पे जो सी है ना, ये सी वापस क्या होता है, इसके साथ में यहाँ पे Series में जुड़ा होता है। और इसका ये जो ये जो टर्मिनल होता है ना यहाँ पे जो आपका फर्स्ट, इसको मैं इसको फर्स्ट कह देता हूँ, इसको सेकंड, ये फर्स्ट हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। तो फर्स्ट जो ट्रांजिस्टर है, तो फर्स्ट ट्रांजिस्टर का जो आपका लाइक बेस टर्मिनल जो होता है, दिस इज बेस टर्मिनल, वो इसके बेस टर्मिनल से जाके कनेक्ट होता है, ठीक है। इसके आप कह सकते हो लाइक इसका, इसका जो ऐसा कह सकते हो, ऐसा समझो कि सी वन जो कैपेसिटर होता है वो आ, जो सेकंड ट्रांजिस्टर होता है उसके बेस टर्मिनल से जाके कनेक्ट होता है। और ये बेस टर्मिनल है, ये इमीटर, ये कलेक्टर, ये कलेक्टर, ये बेस और ये इमीटर। तो और इसका जो सी टू जो होता है कैपेसिटर, वो जाके इसके बेस टर्मिनल पे कनेक्ट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी वर्किंग सिस्टम कैसे होती है उसके बारे में बात करते हैं। An astable multivibrator is such a circuit that is automatically switches between the two state continuously without the, uh, without the application, without the application of any external pulse. किसी एक्सटर्नल पल्स को ऑपरेट किए बिना ये ऑटोमेटिकली चलता रहता है। एस्टेबल ये होता है, it means it is unstable, basically इसको अनस्टेबल कहते हैं। एट एनी स्टेट, हर स्टेट में ये अनस्टेबल होता है। It is unstable and as this, as this produce a continuous square waves output. ये आउटपुट में आपको क्या देता है, एक कंटिन्यूस स्क्वायर वेव्स आपको देता है। तो बेसिकली इसका काम क्या हो गया, ये फ्रीली वर्क करता है, फ्री रनिंग मल्टीवेटर भी, मल्टी Vibrator भी इसको कहते हैं, और ये फ्रीली स्क्वायर वेव्स आपको आउटपुट में देता है। एक बार कट ऑफ में चला जाता है, एक बार सैचुरेशन में। तो बेसिकली क्या होता है इस टाइप का, ये cut off saturation, cut off saturation, इस टाइप से चलता रहता है और ये आपको कंटिन्यूसली स्क्वायर वेव्स आपको मिलती है, ठीक है। वो स्क्वायर वेव्स जो होती है ऐसे मिलती है, हम उसके बारे में पूरा भी डिस्कस करेंगे। ये ऐसी स्क्वायर वेव्स आपको यहाँ पे मिलती है। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट आता है हमारे पास में कि the an astable multi vibrator is basically two amplifier circuit. ये दो एम्पलीफायर सर्किट है, एक ये एम्पलीफायर सर्किट है, ये दूसरा एम्पलीफायर सर्किट है, ठीक है। इसमें पैरेलल में दो रजिस्टर लगे होते हैं, कैपेसिटर जो होता है इसके Series में, सॉरी Series में रजिस्टर लगे होते हैं, कैपेसिटर यहाँ पे पैरेलल में लगा होता है, ठीक है। Arranged in a regenerative feedback, ये रीजनरेटिव फीडबैक का जो प्रोसेस होता है उसके हिसाब से दो आरसी कैपेसिटर यहाँ लगे होते हैं। One of the amplifier is conducting while the other is cut off. तो यहाँ पे क्या होता है कि जब एक कट ऑफ में होता है तो दूसरा उसमें उस टाइम पे काम करता है, तो बेसिकली अल्टरनेटिव तरीके से यहाँ पे काम करता है। The stable multivibrator is set to oscillate, तो यहाँ पे सेट टू ऑस्किलेट यानी कि the stable Multivibrator जो होता है ऑस्किलेट किया जाता है। बेसिकली Multivibrator एक ऑस्किलेटर का टाइप है, नॉन साइनोसोडल होता है, स्क्वायर वेव्स यहाँ से प्रोड्यूस होती है। To understand why the stable multivibrator is oscillate, अब ऐसा हम मल्टी Multivibrator को यहाँ पे Multivibrator जो है वो ऑस्किलेट क्यों होता है, उसके रीजन की अगर हम बात करते हैं तो वो अल्टरनेटिव तरीके से चलता है। ऑस्किलेट का मतलब है ऐसे ऐसे चलना, ठीक है, ऐसे ऐसे चलना, तो एक बार आगे पीछे आगे पीछे चलता रहना, तो उसका क्या मतलब है, या कंटिन्यूसली चलता रहना, तो ऑस्किलेट करना, ठीक है, वापस सेम पोजीशन पे आना आफ्टर अ सर्टेन टाइम, तो उसको हम ऑस्किलेट कहते हैं। तो वो हम यहाँ पे प्रूफ कर सकते हैं। Assume that transistor Q one, ये ट्रांजिस्टर जो है, अब हम ध्यान से समझना, जो ट्रांजिस्टर Q1 है and transistor Q2 cut off, ठीक है, transistor Q1 transistor Q2 cuts off when the when the current is energized. Current यहाँ पे क्या होता है, इसमें इसमें जो फ्लो होती है तो उस कंडीशन में क्या हो रहा है, ये दोनों ट्रांजिस्टर जो है उसको हम कट ऑफ कंसिडर कर सकते हैं। And we assume that Q1, Q1 saturates and Q2 is cut off. Q1 देखो दो कंडीशन होती है ट्रांजिस्टर की, एक होता है कट ऑफ और एक होता है सैचुरेशन, ठीक है, एक होता है कट ऑफ और एक होता है सैचुरेशन रीजन। सैचुरेशन रीजन जो होता है उसके अंदर ऑन होता है, इसके अंदर ट्रांजिस्टर यहाँ पे ऑफ होता है। ये दो चीजें आप ध्यान रखें। ना अब हम यहाँ पे क्या कंसिडर कर रहे हैं, हम कंसिडर कर रहे हैं वी एज्यूम Q1 saturates, ये सैचुरेट है, इसका मतलब ये ऑन स्टेट में है, ये ऑफ स्टेट में, ये सैचुरेटेड और ये हो जाएगा cut off region, cut off में है। And the circuit is symmetrical, circuit symmetrical हो जाएगा। And that R1 is equals to R two. Circuit symmetric होने का मतलब है कि R1 जो है वो R4 के इक्वल हो जाएगा, R2 जो है वो R3 के इक्वल हो जाएगा, C1 C2 के ना सारे कंपोनेंट इक्वल हो जाएंगे, ना ये सैचुरेशन में है, ये कट ऑफ में है, तो बिल्कुल सर्किट सिमेट्रिक हो गया, ठीक है, सारे कंपोनेंट इक्वल हो जाएंगे। And Q1 Q2 basically transistor भी दोनों इक्वल हो जाएंगे। And it is impossible to tell which transistor will actually conduct when the when the current is energized. Current जब उसमें फ्लो हो रहा है, जब दोनों इक्वल हो जाएंगे तो अपन ऐसा नहीं कह सकते कि ये Q1 कर रहा है या Q2 कर रहा है। Basically for this reason either the transistor may be assumed to conduct for current analysis purpose. तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, जो आपके पास में Q1 Q2 सारे इक्वल हो गए, तो यहाँ पे ये कहना पॉसिबल नहीं है कि किस टाइम पे कौन सा वाला, अब जैसे करंट तो हमने सिमेट्रिक तो सैचुरेशन रीजन में तो ये है, लेकिन उसके बाद में क्या हो रहा है, दोनों सिमेट्रिक हो जा रहा है ना, पूरा सिस्टम जो है इधर वाला और इधर वाला सिमेट्रिक हो रहा है, हर एक चीज उसके हर एक कंपोनेंट जो हो रहे हैं वो क्या हो रहा है, इक्वली काम कर रहे हैं।
नाउ अब बात करते हैं, ये क्या हो गया? एस्टेबल मल्टी Vibrator मल्टी Vibrator जिसके अंदर Q1 जो है वो सैचुरेटेड है। अब बात करते हैं Q2 अगर सैचुरेटेड हो जाए तो the output voltage from either the output voltage from either output of the multi vibrator यानी कि जो मल्टी Vibrator का आउटपुट मिलता है। देखो सेम प्रोसेस इसमें भी है। सेम प्रोसेस इसमें भी हो जाएगा, इसमें भी वही कभी बात हो जाएगी, अगर ये सैचुरेट है तो दोनों वापस बराबर हो जाएँगे and then after we can after we can't conclude that which which transistor conduct the output और कंडक्ट द स्क्वायर वेव्स तो ऐसा हम वापस ये कहना यहाँ पे ठीक नहीं रहेगा कि कौन सा इसमें जो है वो स्क्वायर वेव्स प्रोड्यूस कर रहा है। The output voltage from either output of the multivibrator, वो मल्टी Vibrator का आउटपुट हो सकता है या तो एंड अल्टरनेट्स अल्टरनेटिव काम करता है from approximately zero volt to approximately VCC तो बेसिकली ये ज़ीरो वोल्ट से वीसीसी ज़ीरो से वीसीसी तक ये काम करता है and remaining in each state for defined period of time ये पूरे जो होता है एक एक टाइम साइकिल में काम करता है और remaining in each state for defined period of time ये हर हर एक स्टेट में एक टाइम पीरियड से डिफाइन होता है। And in some applications the time period of higher voltage VCC जब वीसीसी हायर होता है and the time periods of lower voltage is zero higher voltage के अंदर जो उसका मैक्सिमम जो मैक्सिमम जो टाइम पीरियड होता है ना time period of higher voltage VCC के अंदर उसका एप्लीकेशन होता है। In some applications the time period of higher voltage उसके अंदर कुछ कुछ यूजेस में, कुछ टाइम पे लाइक कुछ केसेस में है जो है ये हायर पीरियड में लाइक हायर वोल्टेज पे काम करता है और कुछ के अंदर ये लोअर में, यानी कि वहाँ पे ज़ीरो वोल्टेज होता है will be equal वो दोनों जो होते हैं, दोनों हायर में और इक्वल में जो होता है, कुछ कंडीशन में दोनों इक्वल होते हैं। And other application require differing higher उसमें क्या होता है? देखो, कुछ कंडीशन में तो हायर और लोअर वीसीसी जब टोटल मैक्सिमम होता है, या फिर वीसीसी जब ज़ीरो हो जाता है, वो दोनों इक्वल होता है will be equal और नहीं तो क्या होता है, कुछ में हायर वाला ज़्यादा होता है एंड लोअर वाले दोनों डिफरेंट ना, एक दूसरे से डिफरेंशिएट होते हैं, यानी कि दोनों डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। फिर बात करते हैं the time determining by the R C R two C and Q two cut off होता है। तो बेसिकली देखो, जब हम बात करते हैं यहाँ पे देखो दो दो कंडीशन हम यहाँ पे ले रहे हैं ना, एक तो क्यू वन मैं क्यू वन को कट ऑफ़ लेट कर लेता हूँ और सेकंड हम यहाँ पे लेट कर लेते हैं कि Q2 जो है वो कट ऑफ़ है। जब ये कट ऑफ़ रहता है तो Q2 saturate saturated condition में होता है और जब ये कट ऑफ़ होता है तो Q1 saturate condition में होता है। तो अब देखो, यहाँ पे वर्किंग दोनों से हो रहा है। VCC यहाँ पे मैक्सिमम है और ये हो रहा है यहाँ पे V0 देखो VCC और V0 ये हायर टाइम पीरियड को डिनोट करता है, ये lower time lower time period को डिनोट करता है। अब देखो, यहाँ पे R2 and C1 work करता है यहाँ पे, जो इसके इसके करस्पॉन्डिंग जो है वो कलेक्टर करंट में R2 C1 और इधर से ही हो जाएगा, यहाँ पे R3 C2 हो जाएगा। तो देखो, जब फ़र्स्ट वाले की बात आ रही है तो time determining by RC and R three and C two R three and C two जो है वो जो कि इसके साथ में कनेक्टेड है Q1 के साथ में। तो जब Q1 work करता है तो इसके साथ में यहाँ पे R3 C2 जो है वो प्रोड्यूस करता है and square waves output from Q2 ये Q2 का आउटपुट स्क्वायर वेव्स हो जाएगा। और बेसिकली यहाँ से आप क्या कह सकते हैं, ये ऐसा ऐसा नहीं लिखेंगे, एक सेकेंड यहाँ पे ये टोटली दोनों से प्रोड्यूस हो रहा है ना this is not from out output ये दोनों से प्रोड्यूस हो रहा है। देखो यहाँ पे ये जो प्रोड्यूस हो रहा है ये कट ऑफ़ है। अब चलो एक, एक सेकेंड।
यहाँ पे जब क्यू, चलो दोनों में मैं एक, एक और डायग्राम यहाँ बना दूँगा। ये बेसिकली Q2 के कंडीशन में जब Q2 वाला कट ऑफ है, तो Q2 cut off है तो उस कंडीशन में जो है वो ये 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 कंडीशन क्या कर रहा है, Q2 को डिनोट कर रही है, Q2 को डिनोट कर रही है, मतलब जब Q2 cut off है तो वो हायर स्टेट के अंदर है, और ये क्या हो जाएगा लोअर स्टेट में, जब वो सैचुरेशन रीजन है तो लोअर स्टेट में। अब सेम एक ऐसा बन जाएगा, ये हो जाएगा Q1 के लिए। उस कंडीशन में क्या होगा, अगर मैं बात करूँ, अगर ऐसा स्क्वायर वेव बन रहा है तो इसका मीनिंग ये होगा, अगर मैं ये Q1 के बारे में बात करता हूँ तो यहाँ पे Q1 जो होगा वो क्या हो जाएगा, कट ऑफ हो जाएगा, और यहाँ पर Q2 क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो है वो टाइम डिटरमाइनिंग हो जाएगा, ठीक है। ये इसका हायर स्टेट हो जाएगा। देखो कुछ में इक्वल होता है, कुछ में डिफरेंशिएट होता है, तो आप समझ सकते हैं कि किस टाइप से मल्टी Vibrator, जो एस्टेबल मल्टी Vibrator होता है उसके अंदर एक बार कट ऑफ होता है, एक बार उसमें सैचुरेशन होता है। तो आप देख सकते हैं दोनों टाइप से किस टाइप, जब कट ऑफ होता है ना इसके अंदर, इसमें कट ऑफ हाई में रहता है और इसमें कट ऑफ जो होता है वो लो में रहता है। तो ये डिफरेंस हो जाएगा। आपने एक का भी आप बना देंगे तो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको समझाना है किस टाइप से इसका वर्किंग प्रोसेस होता है। हालाँकि जब इस केस की बात करता है ना यहाँ पे तो दोनों इक्वल हो जाते हैं, और जब इस केस की बात करता है तो यहाँ पे भी दोनों इक्वल हो जाता है वैसे तो, क्योंकि सिमेट्रिक सर्किट बन जाता है, क्योंकि ये एस्टेबल मल्टी Vibrator होता है। अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट जो आता है हमारे पास में मोनो स्टेबल मल्टी Vibrator होता है। हालाँकि इतने इसके डीप में हम नहीं जाएँगे, वर्किंग सिस्टम को नहीं समझेंगे, सिर्फ इसका diagram, circuit diagram and definition को समझने की कोशिश करेंगे। अब मोनो स्टेबल मल्टी Vibrator का क्या मतलब होता है? अब mono stable multi vibrator, as the name implies that has only one stable state, यानी कि मोनो स्टेबल मतलब एक स्टेबल इसके अंदर होगा। When the transistor conduct, जब जब जो जब इसमें ट्रांजिस्टर कंडक्ट्स है तो उस कंडीशन में क्या हो रहा है, the other remains, एक एक ट्रांजिस्टर कंडक्ट कर रहा है तो अदर नॉन कंडक्टिंग स्टेट के अंदर होगा। Stable state is stable state is such that such a state where the transistor remain without uh, being uh, like altered, यानी कि यहाँ पे ट्रांजिस्टर अल्टर्ड में, अल्टरनेटिव में काम नहीं करता है unless disturbing by some external trigger pulse. तो बेसिकली क्या हो रहा है कि आपको जो यहाँ पे uh, इस, इस ट्रांजिस्टर में अगर मैं यूज इसकी बात करता हूँ जनरली, देखो मोटे तौर पे थोड़ा बता देता हूँ आपको, एक ही स्टेट में होता है यहाँ पे बेसिकली। देखो अब देखो यहाँ पे साथ में कनेक्ट नहीं है इसके, ये यहाँ से ऐसे होके ऐसे जा रहा है, this is not connect to in this. यहाँ पे क्या हो रहा है, ये कनेक्ट हो रहा है। अगर आप सर्किट को देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है एक दूसरे के साथ में, तो यहाँ पर एक कनेक्टेड नहीं है, तो ये एक टाइम पे एक ही वर्क करेगा। दूसरा वाला जो होगा उस टाइम उस कंडीशन में क्या होगा, नॉन कंडक्ट हो जाएगा। एक जब कंडक्ट होगा तो दूसरा नॉन कंडक्टिंग स्टेट में रहेगा, और इसे जो प्रोड्यूस होता है वो सी वी सी वन एक के कारण ऐसा मिलेगा आपको, स्क्वायर वेव एक के कारण ऐसा मिलेगा, और जो ट्रिगर्ड आउटपुट मिलेगा, एक सेकंड, तो आपको ट्रिगर्ड आउटपुट या इन सॉरी जो इनपुट मिल रहा है जिसको आप इनपुट दे रहे हैं इसके लिए, वो इस टाइप का आपको इसका रिजल्टेंट मिलेगा। सो बेसिकली यहाँ पे इसका ज़्यादा डीप में नहीं जाना, बस आपको इसका नाम और एक टाइप आपको पता होना चाहिए, डेफिनेशन की भी मोनो मल्टी Vibrator भी होता है। अब आता है बाई मल्टी Vibrator. इसके अंदर क्या होता है, इसमें दो ट्रिगर इनपुट है। दो ट्रिगर इनपुट का मतलब है दो आप यहाँ पे उस टाइप के वेव्स यहाँ पे दे रहे हैं, ट्रिगर ट्रिगर इनपुट दे रहे हैं ना, ट्रिगर टाइप का एक यहाँ पे वेव बनता है, तो उस वो आप इनपुट यहाँ पे दे रहे हैं। इसमें क्या होता है, bi stable two stable condition होती है and the circuit stays in any one of the two stable condition. तो जो सर्किट होता है वो स्टे यानी किसी भी एक स्टेबल कंडीशन के अंदर रह सकता है and it it continues in the state. तो क्या होता है, हर बार हर कंटिन्यूस स्टेट में वो क्या करता है, फ्लो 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 करता है। देखो जब ये दोनों कट ऑफ में, दोनों कट ऑफ में रहेंगे, अगर ये जो है हायर लेवल में है तो वापस लोअर में चला जाएगा, ये वापस लोअर में तो ये हायर में, मतलब अल्टरनेटिव काम करेंगे, जिसमें वो स्टेबल रहेगा उसमें आपका सर्किट जो है वो रहेगा। इसमें इसमें क्या होता है, this is known as also flip flop, यानी कि एक बार जब बढ़ता है एक फ्लिप करता है दूसरा फ्लॉप, फ्लिप फ्लॉप कंडीशन यहाँ पे क्रिएट होती है। तो ये पूरा हमने मल्टी Vibrator के बारे में डिस्कस किया। आपको बस यहाँ पे मेनली दो चीज़ों का ध्यान रखना, एक नाम हमने यहाँ पे जो पूरा डिस्कस किया वर्किंग सिस्टम वो एस्टेबल के बारे में डिस्कस किया और उसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बारे में थोड़ा थोड़ा हमने यहाँ पे ज्ञान लिया है। सो I hope आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.